मुझा देटर्मिनेशन अफ एक्विलिब्रम कॉंस्टन्ट एक्विल्रम को बिख्विलिब्रम क्युक्त这里 इंञे के टित अब म आओे कि आय। हमारे हैं, हाइड्रोजन आयोडीन के इफ्विल्रम में एक्विल्राइड हमारे कुछ आऐचित था इंदन, जagine, फिःटकत अब मैं फ्यमिशनट के लगण खेसिट एक्षिटेट आए वार्टा इन्न रिएक्शन आखे चैबोबा तो यह इस्ट्रीफिकेशन आए, छाकान है इथाइल एस्टेट इस्टर ठाई रहे हो आए, पर जोने वापस पुएते बने, रिवर्स थे, जोने इथाइल एस्टेट खे वार्टा रियक्ट कराएं, जोने व वापस पोईते वनी acidic acid unethyl alcohol ठाहे तर इन रियक्शन के चैबुआ तर यहाँ hydrolysis आहे हाने असना चाहूं था पहुंचे topic यह तरफ determination of equilibrium constant याद कन्दाओ acidic acid वारे रियक्शन में acidic acid unethyl alcohol वारे रियक्शन जी जेका केसी वेल्यू वा केसी वेल्यू उननजी 4 आहे या केसी वेल्यू याद करनी होंदी likewise हम आग याद करना हों दो जिन्हें hydrogen and iodine के मिलाए असा hydrogen iodide ठाहे हूं इनके चैबो तो यहाँ synthesis of hydrogen iodide आहे या preparation of hydrogen iodide आहे तो हिन्हा hydrogen iodide में जेका केसी वेल्यू याद करनी होंदी या केसी वेल्यू याद करनी होंदी या 54 आहे या फिक्स आहे या वेली थी दी आहे with temperature पर इत्ते याद करनो तो hydrogen iodide जी जेका वेल्यू वा वह 54 आ चोवन जाहा है इनका पो अवांके इनन equation जो equilibrium constant लिखादा आचे Acetic Acid, Ethyl Alcohol, Ethyl Acid, Water और जेके लेसा के केसी लिखनियां तो है मथे product रखना सी है हेट असा reactant के रखना सी है है तो है मथे product के रखना है, Ethyl Acid, Water के रखना है हेट असा reactant के रखना है ये चैसी जो के ऐसी वेल्यूट है equation जो वह लिखनाना की इनका पो अहम शेय अचेया जेका करें करें पुछी विन दिया तो है, Acetic Acid, Ethyl Alcohol, Ethyl Acid Water जेका केसी formula हा हिनका और जो केड़ों ती नो याद कना हो ते, Acetic Acid वाने में केसी जो हिंखा इलावा जो को फार्मूल हुआ वो हो आए X स्कॉायर अपान A माइनस X इंटो B माइनस X एसिडिक एसिड जिलाए याद का बोद X स्कॉायर है A माइनस X आए B माइनस X आए उन्हें आपको असा चम्द था हाइडोजन आयोडाइड में हिंजो बसा केसी फार्मूला लिख्यों आए जो मत्य हसा प्रोड़क्ट रख्या है HI मोर्स असा पावर में नाएन हेट हसा रियक्टन रख्यों आए हाइडोजन आई आयोडीन पेरी अवा के ही लिखना आएजी उन्हां पो वांके खबर हुजे हाइडोजन आई आयोडीन वारे जो केसी वेड़ी हुआ वो 54 आए उन्हां पो ही उको जो सेकंड फार्मूला आए यो फार्मूला इस्तामाल थी दो आए फार्द डिटर्मिनेशन आफ एक्विलिब्रम कांस्टन एक्विलिब्रम कांस्टन के डिटर्माइन करना जाला है लिए फार्मूला आप इस्तामाल थी दो आए हाँजे करेने हाइडोजन आई आयोडीन आ हे नहाँ हे टू मोल साहां तर जो सक्कॉर कवो जो थी दो 4 आए X जो सक्क्वार कवो थी दो 4 X सक्कॉ़ायर याद कवो तो hydrogen iodine वारे में फार्मूला थी दो 4X square है A या आइं है B या या इनके कब हो A minus X into B minus X यह बग फार्मूला टेक्स्ट बुक जे हसाब सा आपके याद करना होँदा याद करना होँदा था X square A minus X आइं B minus X acidic acid जे लाए है जे में 4X square है अपान A minus X आइं B minus X है जे 4X square वार जे फार्मूला यह hydrogen iodine जे लाए है कोचिंग क्लासेज में इनमें साथां के तफसील में पढ़ाया होँदा तफसील में जरूत ना है सिर्फ बग याद कब है याद कब हो acetic acid जे लाए जे को X square आइं B याद कब हो hydrogen iodine जे लाए याद को 4X square आइं जा केसी वेल्यू जात करना होँदा उनसां concerned बग प्रॉब्लम साइन हाने उवे डिसकस कहें होँदा प्रॉब्लम साइन है याद केसी सा रेलिटीट गाइं परॉब्लम पनुस्टा 4.6 gram of ethyl alcohol and 6 gram of acetic acid kept at constant temperature until equilibrium was established 2.0 gram of unused acetic acid were present of acid या acid करिया है acetic acid were present calculate the KC ताहां के छाहा कल्कुलेट कान जदा चाही रहा है ताहां के चाही रहा है ताहा कल्कुलेट कायो KC, KC means equilibrium constant हिन प्रॉब्लम के हलकन जी का बज़रूत ना है जेकर नहीं हो प्रॉब्लम related आहे इथाईल अल्कोहल आहे एसिटिक एसिट साँ जेका असा equation लिखी रहा है हासी acetic acid आहें इथाईल अल्कोहल साँ ताहाने इनमें अवां के equilibrium constant केसी calculate करना जी ज़रू होता है ना है जे में इसा निठाही रहे हो इथाईल असिटेट आहे वाटर अवां के याद हों गुर जी तो इन जो जेको केसी वेल्यू हुआ वो घणवा इन जो केसी वेल्यू फोर आहे देट मिंस इतने असा जवाब फोर ही नो वरी रिपीट के यां तो इसाँ के problem लई रहे हो आहे 4.6 gram इथाईल अयल्कोहल जा प्राइच वेल्यू केतर हो तो इकविश्ण जो केसी वेल्यू हो आहे याद करने हों दो केतर हो यो फोर हो उनने के कल्कुरेट करने जी ज़रूरत ना है आधर आवां जो को एंसर थीं दो वो 4 थी नो इन खांपो अगर हैडेक किसमज़ प्राप्लम आगे इन अ रेक्शन A plus B is equal to the 2C when equilibrium was attained the concentration of A and B A and BG जी जी का concentration तही रहे हुआ वो 4 moles हा and concentration of C is 6 moles calculate the equilibrium constant KC हाने हमां के चाही रहे हुआ तहा KC calculate के हो अगर हैडेक किसमज़ प्राप्लम आगे तो उनने के साल्फ कान आसान हों दो वो की है असान लेकान था असान वरीब equation था लेकान equation आगे A plus B is equal to the 2C A and B जी जा अवां के mole दरी रहे हुआ है 4 A जा mole भी 4 है B जा mole भी 4 है C जा अवां के mole दरी रहे हुआ है 6 जो square करन दो A आएं B जा mole रखन दो A जा mole भी 4 आएं B जाब भी जाब मोल भी 4 हाने इनने के आवां के solve करनों हों दो simple आ है 6 जो square करन दो 36 दो 4 के 4 सा मुल्टिप्लाय करन दो ता जवाब इन दो 16 हाने 36 के simply divide करनों हों दो 16 साम जवाब इन दो 2.25 हाने यो 2.25 अच्छा है यो जो केसी आए 2.25 यो सां किया solve करनों हों दो असा equation आवां के denun हों दी मत्य product रखन दो heat reactant रखन दो moles आवां के A, B, C, Treme आवां के moles मिले ला हों दो put करे आवां के simple उना के solve करनों दो परज एक रहे तमां सागल है रहे हुआ है ethyl alcohol acetic acid आवां के आवां के ज़रूत ना ही इन जो case value 4 आ तेकर तमां के hydrogen iodine ये बारे में नहीं रहे हुआ reactant side का hydrogen iodine तो याद करना उन जो case value आ वो 54 आ है acetic acid ethyl alcohol बारे problems के solve करना जी जरूत ना हुँदी hydrogen ना iodine आई poor hydrogen iodine reactant side का hydrogen iodine product side का hydrogen iodine तो उनके solve करना जी जरूत ना हुँदी उन जो जवाब 54 हुँदी I hope अवां के casey जाजे के problems आए वे काफी हत्ते समझे में अच्छी चुका हुँदा thank you very much Allah हाफिज